छोटी सी चीज हमारे इतने बड़े बड़े काम कर देती है जो हैरानी होती है।
जी हाँ, अगर आप समझ गए हैं थंबनेल को देखकर तो ये fitkari, जिसे हम alum कहते हैं।
आप सभी जानते हो fitkari बड़े काम की है। और बच्चा लोग कैसे हो, चलो चलते हैं कुछ नया सा करने।
ये fitkari हमारी बहुत सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करती है। जैसे कि पहली प्रॉब्लम है, कभी गलती से घर में किसी को चोट लग जाए और उस समय आप फटाफट डॉक्टर तक ना जा पाएं तो उसे खून को रोकने के लिए आपके पास है ये fitkari. फटाफट से उस fitkari को पीस लीजिए, पानी में घोल कर उस चोट पर पहले लगा लीजिए, जिससे सबसे पहले तो उसका ब्लड निकलना बंद हो जाए। यकीन नहीं होगा आपको, ये बहुत जल्दी हील कर देता है हमारे जख्म को। fitkari में जो एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टी होती है, जिसकी वजह से ये बिल्कुल भी जख्म को नुकसान नहीं करती है, तो आप इसे ज़रूर लगाया कीजिए और उसके बाद फ़ौरन आप डॉक्टर को दिखा सकते हैं।
fitkari में ऐसे गुण होते हैं जिसकी वजह से हमारे दांतों की प्रॉब्लम को ख़त्म करती है ये fitkari, जैसे कि दांतों का दर्द, मसूड़ों में सूजन, दांतों से खून आना या फिर दांतों का पीलापन या फिर सांस की बदबू, ये सारी प्रॉब्लम आपकी fitkari से ख़त्म होगी। आप एक गिलास पानी ले लीजिए डेली, उसमें थोड़ा सा fitkari पीस कर यदि डाल देंगे, उससे होगा ये, इसे गार्गल करेंगे, पीना नहीं है, सिर्फ गार्गल करने से ही आपकी सारी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी।
तो अब चलते हैं एक और इसका फ़ायदा जो कि सालों से सदियों से मेल पर्सन इसका यूज़ करते आ रहे हैं, वो है ये कि उनकी स्किन बिल्कुल टाइट रहती है जबकि वो रोज़ शेव बनाते हैं। सोचिए, फेस पर आप रोज रेजर रगड़ रहे हो फिर भी वहां पर स्किन पे कोई भी दाग नहीं है, क्योंकि वो fitkari जो आफ्टर शेव वो लगाते हैं, जिसकी वजह से वो सारे जख्म खत्म हो जाते हैं। fitkari में एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टी है, एस्ट्रेजिट भी प्रॉपर्टी होती है, जिसकी वजह से इसमें कभी भी ओपन पोर्स नहीं होते, झुर्रियाँ नहीं होती हैं और स्किन टाइट रहती है और ब्राइट बनी रहती है।
गर्मियों में जब हम नहाकर ही निकलते हैं और पसीने से तरबतर वापस से हो जाते हैं, ऐसे में फिर से पसीना आता है तो फिर बदबू आती है, तो ऐसे में बड़े इरिटेट होते हैं। आपको करना क्या होगा, नहाते टाइम थोड़ा सा fitkari पानी में डाल दीजिए, जिससे ये होगा जब भी आपको पसीना आएगा भी लेकिन उसमें स्मेल नहीं आएगी। कैसी लगी ये बच्चों ट्रिक्स, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए।
कई यंगस्टर्स को पिंपल्स हो जाते हैं। अब पिंपल्स की वजह से वो बहुत परेशान रहते हैं। पिंपल्स की कई उन्होंने दवाइयाँ भी ली होंगी। मैं ये नहीं कहती कि आप कभी डॉक्टर के पास मत जाइए, किसी भी स्किन स्पेशलिस्ट को मत दिखाइए, जाइए वो भी कीजिए, साथ में कुछ ये भी छोटा सा ये नुस्खा ज़रूर अपनाइए। जैसे कि आपके फेस पर पिंपल्स हैं फिटकरी का थोड़ा सा पाउडर पानी में घोल लीजिए और उसे पिंपल्स वाले चेहरे पर लगा लीजिए। थोड़ा सा जलेगा लेकिन सहन कीजिए। उसके बाद थोड़ी देर बाद 15-20 मिनट बाद आप चेहरे को वॉश कर लीजिए। एक और इसमें फ़ायदा होगा, पिंपल्स जो मार्क्स छोड़ जाते हैं हमारे चेहरे पर वो भी नहीं आएंगे। चेहरे पर अगर आपके दाग धब्बे हैं, पिंपल्स नहीं भी हैं, सिर्फ दाग धब्बे हैं, वो भी धीरे धीरे चली जाएंगी, झुर्रियाँ चली जाएंगी। बहुत ही अमेजिंग ये फ़ायदा देगा, तो आप इसे ज़रूर आजमाइए। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है और झुर्रियाँ हैं तो आप क्या करें, इस पाउडर को, इसके फिटकरी के पाउडर को थोड़ा सा पानी में घोल लीजिए और इसमें शहद मिला लीजिए। शहद मिलाने के बाद इसे फेस पर 15 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। जो झुर्रियाँ हैं, जो दाग धब्बे हैं, बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगी। टाइम ज़रूर लगेगा लेकिन फ़ायदा बहुत बड़ा होगा। लेकिन एक बात, इतने सारे फ़ायदे होने के बाद भी सभी 100% लोगों को ये फ़ायदा दे ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। किसी को तो एक दो बार में ही फ़ायदा होना शुरू हो जाता है और किसी को 8-10 बार में फ़ायदा होता है और किसी को नहीं ये सूट करती। जैसे कि किसी को ये रैशेस कर सकती है। तो आपको करना क्या होगा, हमेशा जब भी आप फिटकरी यूज़ करें अपना अपने हाथ पर थोड़ा पैच ट्राई करें। जैसे कि इसे पानी में घोल कर आप हाथ में लगाकर थोड़ी देर, मतलब 4-6 घंटे के लिए छोड़ दें। अगर स्किन रेड नहीं होती, रैशेस नहीं आते, तो मतलब समझिए कि आपकी स्किन इसके लिए बनी है, मतलब आप उसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको रैशेस आते हैं या पिंपल्स होने लगते हैं, दाने उठने लगते हैं या लाल होने लगती है या ईचिंग होने लगती है या रेड हो जाती है बहुत ज़्यादा स्किन, तो ये फिटकरी आपके लिए बिल्कुल नहीं है। क्योंकि जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है उनको फिर दूसरे हमारे ट्रिक्स आजमाने होंगे, फिटकरी को बिल्कुल नहीं छूना होगा। इसी तरीके से सफ़ेद साफ पत्थर बहुत ही ज़्यादा कमाल करता है, इसे यूज़ कीजिए। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए फ्रेंड्स और फैमिली को।